हेलो एवरीवन, नमस्कार। Pariksha Plus पर आप सभी का स्वागत है। टीम Pariksha Plus की ओर से मैं रमन मिश्रा आपका अपने चैनल पर बार बार स्वागत कर रहा हूँ। दोस्तों, अभी इससे पहले मैंने ए सेट की आपको आंसर की बताई हिंदी सेक्शन की पाठक सर के द्वारा। इसके बाद मैं बी ए सेक्शन के ही आपके रीजनिंग की वीडियो अपलोड की जा चुकी है। मैं अब पुनः आपके सामने एक बार फिर से हाजिर हूँ बी ए सेट के हिंदी सेक्शन को लेकर। इसके बाद मैं आपके जो है जीएस सेक्शन के दोनों आपके जो ए सेट है और बी ए सेट है, दोनों के मैं आपके सोल्यूशन लेकर आऊंगा। इससे पहले कुछ और चीजें, जो लोग अभी पहली बार इस चीज को देख रहे हैं वो पूर्णतया निश्चिंत हो जाएं कि टीम के द्वारा इससे पहले हमने 10 सेट का JUNIOR ASSISTANT का एक प्रोग्राम चलाया था। आप उस टेस्ट सीरीज को हमारे देखिए, दसों टेस्ट को, और 800 प्रश्नों की मैंने एक वीडियो इससे पहले हिंदी की चलाई है। उस वीडियो को देखिए, इसमें से कोई भी प्रश्न आपको बाहर से नहीं मिलेंगे। 800 प्रश्नों की जो वो वीडियो रही मेरी, कई लोगों ने आप में से कॉल करके बताया कि हाँ प्रश्न वो, हाँ सर, प्रश्नों की वो श्रृंखला हमारे लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक रही। तो एक बार टीम Pariksha Plus आप सभी का आभार व्यक्त करती है। ऐसे ही सहयोग बनाए रखिए, हम निरंतर हर दिन आपके लिए एक अच्छा से अच्छा प्रोग्राम कोई लॉन्च करते रहेंगे। बस आपका सहयोग बना होना चाहिए, आपका रवैया हमेशा सकारात्मक होना चाहिए। चलिए एक बार मैं फिर से सभी का स्वागत करता हूं और बढ़ता हूं आज के आपके सेक्शन बीए के हिंदी के सेक्शन पर सोल्यूशन को लेकर के। सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर देख रहा है, जो मुश्किल से प्राप्त हो उसे क्या कहते हैं? जो मुश्किल से प्राप्त हो उसको दुर्लभ बोलते हैं। ठीक है, दुर्लभ यहां पर सही होगा। जो मुश्किल से प्राप्त होता है उसके लिए दुर्लभ शब्द का इस्तेमाल होता है। दूसरा नंबर प्रश्न, अवसर के अनुरूप बदल जाने वाले को क्या कहते हैं? उसको अवसरवादी बोलते हैं। इसके लिए सबसे उपयुक्त आपका अवसरवादी होगा। तीसरा प्रश्न, भूमि के अंदर की जानकारी रखने वाले को क्या कहा जाता है? भूमि के अंदर की जानकारी रखने वाले को भूगर्भवेत्ता बोलते हैं। ए विकल्प आपका उचित है। अगला प्रश्न चौथा नंबर है, इनमें से कौन सा शब्द अरुण का समानार्थी नहीं है? इस तरीके के प्रश्नों को मैं बार-बार वीडियो में सचेत करता था जब आपके सामने मैं सीरीज चलाता था। देखिए इसमें सूर्य भी है, सूर्य के सारथी को भी बोलते, बिंबा फल भी इसका पर्यायवाची है, ठीक है, समानार्थी है। केवल कुमकुम आपका समानार्थी नहीं है। बिंबा फल मतलब होता है सूर्य का आभा मंडल, सूर्य या चंद्रमा का जो आभा मंडल होता है, प्रकाशमान मंडल होता है, ठीक है, इसको बिंबा फल बोलते हैं, समझ गए ना। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चार के बाद अगला प्रश्न आपका पांचवा है। पांचवा आपकी स्क्रीन पर, इनमें से कौन सा शब्द उच्च का समानार्थी नहीं है? देखिए फिर से नहीं लगा दिया, श्रेष्ठ भी है, बड़ा भी है, उठा हुआ भी है, केवल टीला जो है ये श्रेष्ठ का समानार्थी नहीं है। पांच का ए नंबर राइट होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। छठा नंबर प्रश्न, कौन सा शब्द कनक का समानार्थी नहीं है? कनक का समानार्थी नहीं है, गेहूं भी होता, धतूरा भी होता, सोना भी होता, मक्का आपका कनक का कहीं से भी समानार्थी नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं, छह के बाद सात नंबर प्रश्न, क्रिया के अलावा संज्ञा के किन शब्दों के रूप परिवर्तित होते हैं? ठीक है, संज्ञा के लिंग के अनुसार किन शब्दों के रूप, तो कारक के रूप बदलते रहते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न में, कौवा के स्त्रीलिंग के निर्धारण के लिए क्या किया जाता है? ठीक है, कौवा के स्त्रीलिंग के निर्धारण के लिए कौवा से पहले मादा लगा देते हैं और वो कौवा का स्त्रीलिंग रूप हो जाता है। अगला प्रश्न नौ नंबर आपकी स्क्रीन पर है, मंत्री शब्द लिंग क्या है? देखिए हिंदी में लिंग दो प्रकार से है भैया, या तो पुल्लिंग है और या फिर आपका स्त्रीलिंग है। तो इसके अनुसार जो है पुल्लिंग विकल्प उचित है। अब कई लोगों का मानना होगा ये उभयलिंग होगा, क्योंकि बात सही है, स्त्री और पुरुष दोनों के लिए मंत्री शब्द का इस्तेमाल होता है, लेकिन यहां पर जो ऑथेंटिक है ए होगा आपका राइट ऑप्शन आपका ए है, पुल्लिंग है मंत्री शब्द। दस नंबर प्रश्न कह रहा है, अपवाद को छोड़कर वर्णमाला के अक्षरों के नाम किस लिंग से होते हैं? ये सब के सब आपके पुल्लिंग होते हैं, वर्णमाला के जो अक्षर होते हैं। इनमें से कौन सा पुल्लिंग शब्द स्त्रीलिंग शब्द में प्रत्यय लगाने से बना है? यानी कोई स्त्रीलिंग शब्द था जैसे भेड़, ठीक, भेड़ शब्द स्त्रीलिंग है, इसमें आ प्रत्यय लगा दो तो भेड़ा बन गया, ठीक, तो स्त्रीलिंग शब्द में प्रत्यय लग गया और वो पुल्लिंग बन गया। बारह नंबर प्रश्न, हिंदी में कितने वचन है भैया? हिंदी में केवल दो प्रकार के वचन होते हैं, या तो पुल्लिंग होता है और या फिर स्त्रीलिंग होता है। अन्य वचन कोई भी आपके हिंदी में नहीं होते हैं, अंग्रेजी में वचन कई होते हैं। तेरह नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, मैं चलती थी मैं मैं का बहुवचन। अब देखिए दूसरे वाले सेट में उसने सीधा सीधा पूछ लिया मैं का बहुवचन क्या होगा, इसमें थोड़ा सा बदल के मैं का बहुवचन हम होता है, ठीक, वो अपनी लैंग्वेज है, हम जा रहे हैं। ईकारांत शब्द को बहुवचन बनाते समय क्या किया जाता है? देखिए जो ईकारांत यानी जिन शब्दों के अंत में बड़ी ई की मात्रा लगा हो उनको ईकारांत बोलते हैं। और चौदह नंबर का जो आपका राइट ऑप्शन होगा ये सी विकल्प होगा। इसमें बड़ी ई को छोटी ई में परिवर्तित कर देते हैं और उसके बाद यहाँ लगा देते हैं, समझ गए? तो ईकारांत में जब परिवर्तन होता है बहुवचन में तो उसके लिए ये इस्तेमाल होता है, यानी ई को हरस्व कर देते हैं, बड़ी ई को। अगला प्रश्न है, हिंदी में इस्तेमाल होने वाले उर्दू शब्दों का बहुवचन बनाने के लिए प्रायः किस भाषा के प्रत्यय लगाए जाते हैं? इसमें उर्दू ही विकल्प सही है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि लफ्ज बोला गया तो हम लफ्जों बोल दें, लफ्जों गलत है, ठीक है, ये सब अलग चीजें हैं। उर्दू को हमेशा बहुवचन बनाने के लिए उर्दू ही शब्दों के बहुवचन इस्तेमाल किए जाते हैं। अगला सोलह नंबर प्रश्न देखिए, बहुत बढ़िया है, अलंकार से आ गया है। प्रश्न कह रहा है, कुलन में, केली में, कछारन में, कुंजन में, क्यारिन में, कलित कलीन किलकंत हैं में काव्य पंक्ति में कौन सा अलंकार? का का वर्ण लगातार आपका रिपीट हो रहा, जहां ऐसा हो वहां अनुप्रास का उदाहरण होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सत्रह नंबर प्रश्न, फिर से वही चीजें हैं। सत्रह नंबर में पूछ रहा है, माला फेरत जुग भया फिरा न मन का फेर, कर का मन का डारी दे मन का मन का फेर। उपयुक्त दोहे में कौन सा अलंकार है? रूपक, अनुप्रास, उपमा, रूप, यमक। देखिए यहां मन का, मन का, मन का, मन का हर बार आ रहा, तो इस दोहे में अलंकार आपका कौन सा होगा? डी विकल्प आपका यमक अलंकार क्या है, यह उदाहरण है। अट्ठारह नंबर प्रश्न, काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्मों को अलंकार कहते हैं। धर्म का अर्थ क्या है? धर्म का अर्थ गुण है, समझ गए ना।
आगे बढ़ते हैं 19 नंबर प्रश्न। 19 नंबर प्रश्न कह रहा, तरंग तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए, झुके कूल सो जल परशन हित मनहु सुहाए। इस कविता की दूसरी बहुत बढ़िया, दूसरी पंक्ति में कौन सा अलंकार है? हम ये तो रटते हैं ना कक्षा दस में, याद है ना, यही इतनी लाइन रट लेते हैं कि अपना काम हो गया। यहां देखो बहुत बढ़िया किया इसने, इसने पूछ लिया झुके कूल सो जल परशन हित मनहु सुहाए। अब इसमें अलंकार पूछा है, चलो दिमाग लड़ाओ कौन सा अलंकार होगा, क्या क्या करके आए हो। देखिए इसमें जो राइट ऑप्शन होगा, ठीक है, मन मानो जनु जानो, याद है ना, उत्प्रेक्षा अलंकार। वैसे एक चीज ये भी मैं बता दूं, यहां पर संदेह अलंकार भी है, इसमें संदेह अलंकार भी है, ठीक है, पहली लाइन जो है, और दूसरी लाइन जो आपका बोल रहा है मन मानो जो है जनु जानो जहां आता है वहां क्या होता है, उत्प्रेक्षा। तो विकल्प में डी दिया है तो यह उत्प्रेक्षा अलंकार है, लेकिन एकदम राइट तो संदेह और उत्प्रेक्षा दोनों अलंकार है, समझ गए। आगे बढ़ते हैं बीस नंबर प्रश्न पर, आमरण में कौन सा समास है भैया? मैं बताता था बार बार, जहां पर भी आ मिल जाए, प्रति मिल जाए, भर मिल जाए, ये सब आंख बंद करके मार दो कि ये अव्ययी भाव के हैं, क्योंकि ये पूरे पूरे शब्द को अव्यय बना देते हैं। अगला प्रश्न है 21 नंबर प्रश्न है, द्वंद्व समास में कौन सा पद प्रधान होता है? ये तो मैंने टेस्ट सीरीज में सीधा सीधा डाला है, लगभग क्वेश्चन आपको टेस्ट सीरीज में भी मिल जाएंगे, और मैंने 800 तो कराई, उसमें से तो आप देखोगे कि आपको लगभग 50 प्रश्न से ज्यादा इसी से मिल जाएंगे, ठीक है। द्वंद्व समास में कौन सा पद प्रधान होता है? द्वंद्व समास में दोनों पद भैया प्रधान होते हैं। अगला प्रश्न है 22 नंबर कह रहा है कि सूक्ति का सही संधि विच्छेद क्या है? सूक्ति का सही संधि विच्छेद जो होगा इसमें ए विकल्प आपका एकदम राइट होगा, यानी 22 का जो ए विकल्प है ये आपका सही है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, 23 नंबर प्रश्न आपसे बोल रहा है नरेश का सही संधि विच्छेद क्या है? तो नरेश का सही संधि विच्छेद जो होगा नर धन ईश होगा, विकल्प डी आपका राइट है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, 24 नंबर प्रश्न आपसे बोल रहा तथैव का सही संधि विच्छेद बताइए, तो तथा धन एव इसका सही संधि विच्छेद है, ऑप्शन ए आपका राइट है। 24 के बाद 25 नंबर प्रश्न, अतिधन आचार, कितनी बार मैंने इस संधि विच्छेद को आपको पढ़ाया है, यानी अतिधन आचार अत्याचार, विकल्प सी इसका राइट है। आगे बढ़ते हैं 26 नंबर नाविक भी मैंने बहुत बार आपको इसको जो है कराया है अयादि संधि के बारे में, यहां पर सही विकल्प आपका बी है, नौ धन इक आपका नाविक बनता है। आगे बढ़ते हैं 27 नंबर उज्जवल, इसको भी मैंने करवाया है, ठीक है। उत धन जल बराबर आपका क्या बनेगा, उज्जवल बनेगा, यानी ए विकल्प आपका क्या है, राइट है यहां पर। आगे बढ़ते हैं 28 नंबर प्रश्न दिगंबर भी मैंने बताया, मतलब 800 प्रश्नों की अगर आप सीरीज देख लो ना, मैं गारंटी दे रहा हूं कि आप जो है 50 प्लस, प्लस करके ही आओगे। ऐसे ही टीम आगे भी लगातार आपके लिए प्रोग्राम लाती रहेगी, इसलिए आप लोगों का हमेशा यह है, जैसे मैं 50 प्रश्नों की सीरीज इस समय रात में हर दिन करा रहा हूं, 8 बजे लाइव आता हूं। 50 प्रश्न मैं 5000 प्रश्नों को आपको कराऊंगा, 4 महीने का मेरा टारगेट है। तो इसलिए 8 बजे रोज चैनल पर आप आ जाइए, लाइव क्लासेज होती हैं। दिगंबर में जैसे, तो दिगंबर का सही संधि विच्छेद इसको बार बार मैंने कराया है, दिक धन अंबर, ये वाला देखो, मैं बार बार इस चीज को आपको बताता था कि ये देख लेना, यूपी ट्रिपल एस सी आजकल जो है वर्तनी में अशुद्धि और ऐसे देता है, ठीक है। तो यहाँ वर्तनी में अशुद्धि थी, अगर इसको जो लोग कराए हैं ना जल्दबाजी में, दिमाग सही से नहीं लगाए, वो गलत करके चले आएंगे। डी विकल्प राइट होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं 28 के बाद 29 नंबर, उल्लंघन का सही संधि विच्छेद क्या होगा। 29 नंबर में देखो उल्लंघन है, ठीक है। अब इसमें पूछ रहा सही संधि विच्छेद क्या होगा। यहां पर जो है ला का मेल को लेकर मैंने आपको जो है बताया है, तो इसका सबसे ज्यादा जो परफेक्ट राइट आंसर यहां पर होगा यह आपका विकल्प बी उचित है, उत धन लंघन। देखो फिर वही किया, ए में दूसरा किया मतलब गलत वर्तनी दिया, बी में आपका सही दिया। आगे बढ़ते हैं, 30 नंबर है, 30 नंबर प्रश्न है, 30 में बोला निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन करो। बाल पक जाने से कोई अनुभवी नहीं हो जाता, बाल पक जाने से लोग अनुभवी हो जाता, गलत। बाल पक जाने से ही लोग अनुभवी होता है, गलत। बाल पक जाने से लोगों का अनुभव बढ़ते हैं, गलत। ए विकल्प आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। 31 नंबर कह रहा है निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, कृपया करके खुले पैसे दें, कृपया खुले पैसे देने की कृपा करें, कृपया पै-, खुले पैसे दें, कृपया करके खुले पैसे देने की कृपा करें। अब देखो कृपया भी लगाया, कृपा भी लगाया, तो ये सब तो कृपया करके, ठीक, कृपया करके नहीं, कृपा जो है कृपया खुले पैसे दें, ये राइट आपका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, 32 नंबर प्रश्न है। 32 नंबर प्रश्न आपका बोल रहा है शुद्ध वाक्य का चयन फिर से करना। चिड़िया ने दनादन 5 दाना चुग गई, गलत है। चिड़िया दनादन पांचों दाने चुग गई, ये भी गलत होगा। चिड़िया दनादन 5 दाना चुग लिए, ये भी गलत होगा। चिड़िया दनादन 5 दाना चुग गई, ये एकदम राइट होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। 33 नंबर प्रश्न आपसे बोल रहा है निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। भारत में चंद्रयान 2 लॉन्च किए हैं, गलत है। भारत ने चंद्रयान 2 लॉन्च की है, ये भी गलत है। भारत ने चंद्रयान 2 लॉन्च किए हैं, ठीक। भारत ने चंद्रयान 2 लॉन्च किया है। अब इसमें से बताइए कौन सा सी और डी में से कौन सा उचित हो सकता है। तो 33 नंबर का जो विकल्प होगा ये सबसे ज्यादा उचित आपका डी विकल्प होगा, ठीक है। भारत ने चंद्रयान 2 लॉन्च किया है। 34 नंबर प्रश्न आपके सामने है, बोल रहा है कि निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन करें। बतखों का झुंड पानी में तैर रहा था, बतखों के झुंड पानी में तैर रहा था। अगला कह रहा है बतखों का झुंड पानी में तैर रहे थे, बतखों का झुंड पानी में तैरते थे। तो ये है गलत, ये है गलत। 34 में दो विकल्पों में से जो सबसे उचित विकल्प आपका बनेगा वो विकल्प आपका राइट होगा, ठीक है। बतखों के, क्योंकि यहां पर वर्तनी देख लेना, ठीक, वर्तनी तो इसमें शुद्धि दे दिया है। अब यहाँ बतखों के झुंड, बतखों का झुंड, ठीक है, कारक संबंधी वर्तनी दे दिया, वो कारक संबंधी अशुद्धि दे दिया। बहुत बढ़िया प्रश्न उठाए हैं दोनों सीरीज में। देखिए, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। नदियों के पानियों से सिंचाई की जाती है, नदियों के पानियों से गलत है, नदियों के पानियों से सिंचाई की जाती है, यह भी गलत है। नदियों के पानी से सिंचाइयां की जाती है, यह भी गलत है। नदियों के पानी से सिंचाई की जाती है, यह सही है, डी विकल्प पैंतीस का। अगला बढ़ते हैं छत्तीस नंबर, आदमी बनना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? ठीक है, आदमी बनना मतलब अच्छा व्यवहार सीखना, सी विकल्प राइट है। अगला बढ़ते हैं सैंतीस नंबर प्रश्न पर, आंख खुलना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? आंख खुलना मतलब क्या हो जाता है? ज्ञान होना। कहते नहीं उसकी आंखें खुल गई भैया, सही गलत का ज्ञान हो गया। नेकी कर दरिया में डाल, इसका सही आपका अर्थ क्या होगा लोकोक्ति का? मतलब उपकार करके उपकार को भूल जाना ही क्या है, सबसे उत्तम है। आगे है उनतालीस नंबर प्रश्न कह रहा, चिराग तले अंधेरा लोकोक्ति का उपयुक्त अर्थ क्या है? ठीक है, निकट के दोष ना देख पाना, यानी स्वयं में दोष आप ना देख पाओ, दूसरों को बढ़िया बढ़िया प्रवचन दो। चालीस नंबर प्रश्न क्या बोला, आसमान से गिरा खरूज पर, खजूर पर अटका। ठीक, एक नई मुसीबत में आप पड़ जाओ तो उसको, उसके लिए ऐसी हम लोकोक्ति का इस्तेमाल करते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने, किनारे लगना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? ठीक है, किनारे लगना का अर्थ होता है किसी कार्य का समाप्त हो जाना। कहते नहीं किनारे लगा भैया ये काम, छुट्टी मिला। उथला शब्द का विलोम क्या है? उथला शब्द का यहाँ विलोम अगर हम देखें तो गहरा सबसे उपयुक्त होगा, अन्य अगर आप चूज किए हैं तो वो गलत होगा। तैंतालीस नंबर, स्वर्ग शब्द का सही विलोम क्या है? स्वर्ग शब्द का सही विलोम अगर इसमें से देखें तो नरक होगा, ठीक है, और कोई नहीं होगा। अन्य तैंतालीस के बाद चौवालीस नंबर, राग शब्द का विलोम क्या है? ठीक है, राग का विलोम हमेशा क्या होगा? विराग शब्द होता है, अन्य जो दिए हैं वो उचित नहीं है इस दृष्टि से। चौवालीस के बाद पैंतालीस नंबर, सूक्ष्म शब्द का विलोम क्या है? सूक्ष्म शब्द का विलोम यहां से अगर आप देखें तो स्थूल होगा, बड़ा, भारी जिसको बोलते, ठीक है। अगला है स्वाधीन शब्द का विलोम क्या होगा? स्वाधीन शब्द का विलोम आपका पराधीन होगा। ये सब कुछ मैंने करवाया, आप 800 की सीरीज जब देखेंगे तो आपको पता चलेगा कितना लाभ हो जाता। जिन लोगों ने दिया है वो लोग बोल भी रहे और आपने नहीं दिया है तो आगे से जुड़ जाइए Pariksha Plus एकदम दिमाग में, ठीक है। हमारा ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, सब कुछ पीडीएफ मिलती रहेगी उस पर और अन्य चीजें भी हैं। सन्मार्ग शब्द का विलोम बताइए, ठीक है। सन्मार्ग मतलब एकदम सही मार्ग पर जा रहे हो, कुमार्ग इसका सही विलोम होगा। सैंतालीस के बाद अड़तालीस नंबर, घृणा शब्द का विलोम क्या है? घृणा का अर्थ जो है विलोम प्रेम होगा। भाई किसी से घृणा करना, किसी से प्रेम करना, दोनों चीजें क्या हैं, उचित हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पहाड़ का पर्यायवाची नहीं है? फिर से नहीं आ गया, ठीक है। अब देखो अचल भी होता, गिरी भी होता, अद्रि भी होता, अचला कोई भी इसमें से नहीं होगा, तो आपका जो है बी विकल्प राइट होगा। क्वेश्चन नंबर 50 आपकी स्क्रीन पर बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बादल का पर्यायवाची नहीं है? ठीक है, तोयत जो होता है ये बादल का पर्यायवाची नहीं होता है, तो 50 का बी विकल्प आपका राइट होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, 50 के बाद इक्यावन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कमल का पर्यायवाची नहीं है? फिर से मतलब लगातार नहीं नहीं नहीं, हर जगह नहीं, तो जो लोग थोड़ा सा तेज पढ़ने वाले रहे होंगे ना वो गलत करके वारिद इसका सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं, बावन नंबर प्रश्न, कौन सा सूर्य का पर्यायवाची नहीं है? ठीक है, फिर से नहीं दे दिया, तो सूर्य का पर्यायवाची हिमकर नहीं होता और दिए गए सारे विकल्प सूर्य के पर्यायवाची के अंतर्गत आते हैं। तिरपन नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बिजली का पर्यायवाची नहीं है? तड़ित है, चंचला है, सौदामिनी भी है, चंचली बिजली का पर्यायवाची नहीं है, विकल्प डी होता है यहां से राइट। Now question number 54 बोल रहा है आपसे कौन सा शब्द हवा का पर्यायवाची नहीं है? फिर से नहीं, मतलब जो लोग तेजी से समझने वाले हैं उनको आयोग ले डूबेगा। चौवन नंबर प्रश्न बोल रहा है इसमें कौन सा हवा का पर्यायवाची नहीं है भैया? तो हवा का पर्यायवाची यहां से देखो अनल नहीं होगा, ये आग वाला होता है ना। अगला है पचपन नंबर, कौन सा शब्द आंख का पर्यायवाची नहीं है? फिर से नहीं है, बहुत बढ़िया। ठीक है, इनमें से ये दृगंबु जो होता है ये आंख का पर्यायवाची नहीं होता है, बाकी तीनों ऑप्शन है। छप्पन नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न कह रहा कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तो तत्सम यहां चैत लिखा है, ये नहीं है, चैत्र लिखा होता तो ये तत्सम हो जाता। अन्य जितने ज्येष्ठ, आषाढ़, फाल्गुन, ये सभी के सभी आपके तत्सम शब्दों के अंतर्गत आते। नवा सत्तावन नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? नरक, स्वर्ग, खग, पुहमी, ठीक है, तत्सम नहीं है। तो इसमें से अगर हम देखें भूमि भी, खग भी, स्वर्ग भी, नरक आपका जो है एक तरीके से नहीं बनना चाहिए यहां से। अगला प्रश्न अगर हम देखते हैं सत्तावन के बाद अट्ठावन नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? इनमें से देखें तो पुष्प, पुहुप, सुमन, प्रसून, सुमन आपका जो है तत्सम शब्द का उदाहरण नहीं होगा। उनसठ नंबर प्रश्न है, उनसठ नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तो इनमें से तत्सम अगर हम देखें कौन सा नहीं है, नेह विकल्प आपका नहीं होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, साठ नंबर प्रश्न, अंतिम प्रश्न आपके बीए सीरीज का, इसमें देखिए कौन सा शब्द तद्भव नहीं है? तो इसमें से तद्भव अगर नहीं तो दीपावली ये तत्सम शब्द है, अन्य जो दिए हैं वो सब तद्भव हैं। तो एक बार चैनल जरूर सब्सक्राइब करना। इसके बाद जीएस की दोनों सीरीज लेकर आ रहा हूं, तो थोड़ी देर में आपको वो भी चैनल पर उपलब्ध हो जाएंगी। दोस्तों को अपने फटाफट शेयर कर दीजिए और टीम Pariksha Plus आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती है। तो इसके बाद लगातार जो आपने वीडियोस नहीं देखे हैं वो सब जाकर चैनल पर वीडियोस के माध्यम से आप देख लें। कल फिर मिलते, अभी थोड़ी देर में फिर मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए सभी का बहुत बहुत आभार।